नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K agritech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चने की अच्छी पैदावार के लिए हम उसमें जो है पानी कब लगाए, कब ना लगाए, इल्ली का स्प्रे कब करें, कितनी बार करें, कौन-कौन सी अवस्था में करें, इन सारी चीज़ों के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। आप पीछे इस वक्त देख सकते हैं मेरे चने का खेत है और इस वक्त इसमें जो है पूरी तरीके से चने बन चुके हैं और अब ये पकने के दौर पर आ रहे हैं। तो मैंने इनके अंदर कब पानी लगाया, कब नहीं लगाया, कब मैंने इल्ली का स्प्रे किया और किस तरीके से जो है चने बने हैं, कितनी मात्रा में बन रहे हैं, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हाँ दोस्तों, इस चैनल को Subscribe ज़रूर कर देना ताकि आगे भी आपको ऐसी ही खेती बाड़ी से जुड़ी हुई वीडियो समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस वक्त आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ये देख सकते हैं, ये मेरे काबुली चने हैं और और इनमें जो है अब पूरी तरीके से फूल बहुत कम रह चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा इसमें जो है चने बन चुके हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं। और इसमें अगर हम दोस्तों पानी की बात करें कि मैंने जो है इनमें जो है पानी कब लगाया था और कितनी बार लगाया था, तो दोस्तों ये जो मिट्टी है, आप मिट्टी देखिए अभी पूरी तरीके से सूखी हुई है, काली मिट्टी है। इनमें मैंने एक बार पानी लगाया था। शुरुआत में जब मैंने चने की बुआई की थी तो बुआई करने के बाद जब ये उग कर बाहर आ चुके थे और इनमें जो मैंने पानी लगाया था, अगर पानी लगाने की अगर हम सही अवस्था की बात करें तो कौन से टाइम में अगर पानी की ज़रूरत पड़ती है तो जब इनमें फूल स्टार्ट होते हैं, शुरुआत में जब चने के अंदर फूल आना शुरू होते हैं उस टाइम पर जो है चने को फर्स्ट पानी की ज़रूरत पड़ती है। आप ज़्यादा लेट पानी ना लगाएं, जैसे ही आपके चने में फूल बनना शुरू हो जाए आप जो है उसको फर्स्ट पानी लगा दें, क्योंकि ज़्यादा लेट पानी लगाने से भी जो है चने चने कम बनते हैं, पौधे की बढ़वार ज़्यादा हो जाती है, तो उसमें जो चने हैं वो कम बनते हैं। लेकिन अगर आप फूल आने के वक्त ही जो है चने में पानी लगा देते हो तो जो है चने का पौधा जो है अपनी बढ़वार भी लेगा और उसके अंदर समय पर जो है चने भी बनना शुरू हो जाएंगे। तो मैंने भी ऐसा ही किया था, एक बार इसको पानी लगाया था चने को, वो जब इसके अंदर फूल बनना शुरू हुए थे उस टाइम पर जो है मैंने चने में पानी लगा दिया था। और इल्ली का स्प्रे भी आपको जो फर्स्ट स्प्रे होता है इल्ली का, वो भी उसी टाइम पर करना होता है। जिस टाइम पर आप अपने चने को जो है फर्स्ट पानी लगा रहे हो उस टाइम पर जो है या तो आप इल्ली का स्प्रे करके फर्स्ट पानी लगाइए या पानी लगाने के दो तीन बाद दो तीन दिन बाद आप जो है अपने चनों में जो है फर्स्ट स्प्रे इल्ली का आप कर दीजिए, क्योंकि उस टाइम पर क्या होता है कि इल्लियाँ अक्सर आती ही हैं, तो उस टाइम पर आपको किसी भी प्रकार से लापरवाही नहीं बरतनी है और आपको जो है फटाफट से जो है अपनी इल्ली का स्प्रे आपको कर देना है ताकि आपके चने जो हैं वो सुरक्षित रहे इल्लियों से। दूसरे पानी की अगर हम बात करें तो दूसरा पानी ज़रूरत के अनुसार लगाया जाता है, ठीक है ना दोस्तों। इस वक्त आप जो चने देख रहे हो इनमें मैंने दूसरा पानी अभी तक नहीं लगाया है, क्योंकि दोस्तों ये मिट्टी के ऊपर रहता है। अगर आपके जो मिट्टी है वो अच्छी है, आपका खेत अच्छा है, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो आप जो है सिर्फ एक ही बार पानी लगाएं। लेकिन अगर आपकी मिट्टी हल्की है, चने पूरी तरीके से सूख जाते हैं, तो ऐसी अवस्था में जो है आपको जो है चने बनने के वक्त दोबारा पानी लगा देना है, ठीक है ना। ऐसा ना हो कि आप चने बनने के बाद दोबारा पानी लगा रहे हो। जब फूल आ जाते हैं उस टाइम पर, फूल आने से पहले आपको फर्स्ट पानी लगाना है, फूल स्टार्ट होते हैं उस समय पर, और फिर आप जो चने बनना स्टार्ट होते हैं उस टाइम पर आप जो है दोबारा पानी लगा दीजिए। लेकिन जब आपके चने ऐसी अवस्था में पहुंच जाते हैं, इस तरीके से जब पूरी तरीके से चने बन जाते हैं, वो पकने लगते हैं, इस अवस्था में आपको पानी नहीं लगाना है। क्या होता है कि पानी अगर हम लगा देते हैं तो फिर जो है चना बढ़वार लेना शुरू कर देता है और उसके जो चने हैं वो पकते नहीं हैं, अच्छी तरीके से नहीं पक पाते हैं, तो ये यहाँ पर थोड़ी समस्या हो जाती है। दोबारा आपको स्प्रे अगर इल्ली का आप करना चाहते हो तो आपको करना होता है चने बनने के दौरान। जब आप देखिए अगर आपके जो चने बने हुए हैं, अगर उनको इल्लियाँ किसी भी तरीके से नुकसान पहुंचा रही हैं, उनको फोड़ रही है, काट रही हैं, तो आप जो है दोबारा स्प्रे कर दें। और अगर आपको लगता है कि इल्लियाँ नहीं है तो दोबारा स्प्रे आप ना करें। मैंने जो अभी आप चने देख रहे हो इनमें जो है दोबारा का स्प्रे नहीं किया है और फर्स्ट स्प्रे इल्ली का किया था, दोबारा का स्प्रे नहीं किया था। दोस्तों दोबारा पानी लगाने से कुछ इस तरीके से चने हो जाते हैं। अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये वाले चने, ये काफ़ी बड़े चने हैं। अगर मैं इनको नापूं तो मेरे कमर तक इनकी हाइट हो रही है। एक दूसरे के ऊपर ये गिर चुके हैं, इनके चना कहीं पर भी नहीं बना है अभी तक। ये यहाँ पर क्या हुआ था कि मैंने खेत में इधर से सीधे से यहाँ पर बीच में फव्वारे की जो पाइपलाइन आती है वो डाल रखी थी यहाँ पर, तो उससे जो पानी निकला उनकी वजह से ये इस तरीके से हुए हैं। इनको थोड़ी ज़्यादा पानी की मात्रा हो गई। तो चने भले ही बड़े हैं लेकिन अभी तक इनमें एक भी चना नहीं बना है। तो यहाँ पर अगर इस तरीके के चने होते हैं तो उनमें जो है दोबारा इल्लियाँ आने की भी शंका रहती है, क्योंकि चना अगर बड़ा होगा उसकी बढ़वार रहेगी और उसके नए नए पत्ते निकलते रहेंगे तो इल्लियाँ दोबारा आने की भी शंका रहती है, तो उसमें दोबारा स्प्रे करना पड़ता है। लेकिन अगर आप एक बार ही पानी लगा रहे हो तो वो चने जल्दी सूख जाएंगे, जल्दी उनमें चना बन जाएगा और उनमें जो है दोबारा इल्ली का स्प्रे करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और वो चने पूरी तरीके से खड़े रहते हैं। अभी ये आप देखिए दोबारा के पानी के चने जो हैं ये एक दूसरे के ऊपर गिर चुके हैं और इनमें अभी किसी भी प्रकार का चना भी नहीं बना है।
तो दोस्तों इस तरीके से जो है चने की जो खेती होती है, इसमें अगर हम पैदावार की बात करें तो लगभग पाँच से छः क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से जो है चने की पैदावार निकल जाती है। यानी कि अगर एकड़ की बात करूँ तो लगभग दस क्विंटल प्रति एकड़ पैदावार जो है निकल जाती है। दस से ऊपर भी निकल जाती है बहुत सारे किसान भाइयों के, लेकिन मिनिमम दस क्विंटल प्रति एकड़ जो है काबुली चने की पैदावार जो है इस तरीके की खेती में जो है निकल जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।